आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में Deled Entrance Exam 2023 के लिए जो है आप सभी लोगों के कहने पर उर्दू के क्वेश्चन को लेकर आया हूं। जैसे कि मैं अपने आप के बारे में सबसे पहले आपको बता दूं कि मुझे उर्दू नहीं आती है, बट फिर भी मैं आप सभी लोगों के लिए उर्दू के प्रश्न का जो है विकल्प यहाँ पर लेकर आया हूँ। और जिन बच्चों को भी उर्दू आता है पढ़ने या जिनको उर्दू लेना है आपके एग्ज़ाम में, तो वह बच्चे जो है सिर्फ क्वेश्चन को देख लीजिए, आपको आंसर ढूंढ लीजिएगा। और यहाँ तक कि मैं आंसर आपका इसका बता सकता हूँ, लेकिन आपका क्वेश्चन जो है मैं पढ़कर नहीं बता सकता क्योंकि मुझे उर्दू नहीं आती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ जो क्वेश्चन आपको ये बताया जा रहा है ये 2022 ईस्वी के एग्ज़ाम में जो है रियल प्रश्न पूछा गया था। जैसे कि आप देख सकते हैं कि तीस इकतीस तक जो है आपका क्या है कि ये आपका हिंदी हो गया और यहाँ से 32 से आपका जो है क्या है कि उर्दू स्टार्ट हो गया। ये ऑप्शनल है आपका कि उर्दू लीजिएगा कि हिंदी लीजिएगा, तो इसका पेपर आपका हुआ था। अब यहाँ पर जहाँ तक मुझे ये पढ़ने नहीं आ रहा है, 32 नंबर प्रश्न आप देख लीजिएगा, आप खुद इसे पढ़िएगा, समझ रहे हैं। थोड़ा सा जूम हम इसे और कर दे रहे हैं ताकि आपको दिक्कत नहीं होगी। यहाँ देखिए, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह जो है आपका 32 नंबर जो पहला प्रश्न है, ये आपका जो है प्रश्न यहाँ पर आपको दिख रहा है। ये मुझे पढ़ने तो नहीं आ रहा है, लेकिन ये प्रश्न मुझे लग रहा है कि किसी का जो है दिनांक पूछा हुआ है, तिथि पूछा हुआ है, लेकिन इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। आप लोग खुद पढ़ लीजिएगा। वैसे बच्चे जिनको उर्दू आती है पढ़ने, वो यहाँ से देखकर पढ़ सकते हैं कि ये क्वेश्चन क्या है, क्योंकि मुझे उर्दू नहीं आ रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आप सभी लोगों को क्वेश्चन के पैटर्न नहीं पता कि उर्दू में कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसलिए मैं ये क्वेश्चन को लेकर आया हूं ताकि उर्दू वाले बच्चों को भी मदद मिल सके। साथ ही साथ आप सभी लोगों से ये निवेदन करता हूं कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। मैं सभी प्रश्न का उत्तर तो बता दूंगा, क्योंकि यहाँ पर जो करेक्ट उत्तर है यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर दिया हुआ है, समझ गए, इसी का ये उत्तर दिया हुआ है। ये जो है आपका आंसर की है। जब मैंने 2022 ईस्वी ईस्वी में जब बच्चों का आंसर की चेक किया था तो उस समय मैंने डाउनलोड करके रखा था ताकि आप सभी लोगों को बता पाऊँ कि किस तरह के प्रश्न जो है पूछे जा रहे हैं। तो आप पहला प्रश्न क्लियर हो गया होगा, क्योंकि मुझे तो नहीं आ रहा है कुछ समझ में, लेकिन आप सभी लोगों के लिए करना पड़ रहा है। एकदम धीरे धीरे स्क्रॉल करूंगा ताकि आपको सारे प्रश्न समझने का मौका मिले, टाइम मिले, समझ रहे हैं। यहाँ पर सेकंड प्रश्न यहाँ पर ये है, आप देख सकते हैं ये सेकंड प्रश्न में भी उर्दू जो है क्या होता है कि इधर से पढ़ा जाता है ना, हम लोग हिंदी जो है इधर से पढ़ते हैं, लेकिन उर्दू जो है इधर से पढ़ा जाता है, मतलब कि इस डायरेक्शन से जो है उर्दू पढ़ा जाती है। यहाँ से देखिए क्वेश्चन लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। ये जो है आपका क्वेश्चन है, मैं इसको अथी कर देता हूँ यहाँ पर। अब आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन, ये देखिए क्वेश्चन आपका, ये सेकेंड क्वेश्चन, इसका उत्तर जो होगा वो मैं बता दूं आपका उत्तर सी होगा, समझ गए। उत्तर को भी हाईलाइट कर दूं तो इसका आंसर सी होगा। अब आपको दिख रहा होगा मे बी क्वेश्चन, आंसर, समझ गए। और इसका आंसर क्या था, ए था। तो ये दो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्योंकि मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन आप सभी लोगों के लिए पहली बार ऐसा हो रहा है क्लास जो कि क्वेश्चन मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला यहाँ पर जो आपका ये प्रश्न है, ये चौंतीस नंबर आपका प्रश्न देखिए यहाँ पर, और प्रश्न आपका ये बोल रहा है कि ये प्रश्न आप देख लीजिए, और यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन इसका सही जो उत्तर होगा वो ऑप्शन आपका बी होगा। इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन आपका बी सही होगा, समझ गए। आगे पैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, अभी मैं हटाऊंगा नहीं, टेंशन नहीं लीजिएगा, आप सभी लोगों को पूरा पढ़ने का मौका दूंगा, समझने का मौका दूंगा, तो ही मैं इसको आगे ले जाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर प्रश्न भी आपका ये आ गया प्रश्न, और अगर इसका उत्तर की बात करेंगे तो इसका ऑप्शन बी इसका सही है। मैं उत्तर बता दूं क्योंकि मुझे पढ़ने नहीं आ रहा, लेकिन आप बोलिएगा उत्तर कहाँ से बता रहे हैं। तो ये देखिए जो करेक्ट उत्तर है ना यहाँ बगल में दिया हुआ है, ये वाला जो बॉक्स है स्टूडेंट के लिए, लेकिन ये स्टूडेंट तो हिंदी लिया है तो उर्दू कहाँ से बताएगा। तो वही बात है, यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है वो सही उत्तर है, तो इसका आंसर भी आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, समझ गए। आगे बढ़ेंगे हम लोग, तब तक देखिए तो आगे बढ़ते हैं अब हम छत्तीस नंबर प्रश्न के ऊपर। तो ये देखिए आपका यहाँ पर छत्तीस नंबर जो प्रश्न है इसको देख लीजिए, मैं हाईलाइट कर देता हूँ। ये आपका अगर उत्तर की बात करेंगे तो इसका उत्तर जो होगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, और ये उत्तर देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, ये ऑप्शन, समझ गए। आप लोग मुझे बताइएगा कि क्या किस तरह के प्रश्न थे। अगर किन्हीं बच्चों को उर्दू बेहतर तरीके से आता है तो वो मुझे जो है नंबर पर भी मैसेज कर सकता है और वो बता सकते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन थे। और जो भी उर्दू वाले बच्चे हैं उनको तो बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर उसका हिंदी तो नहीं बता पा रहा हूँ, क्वेश्चन नहीं पढ़ पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं उनको आंसर, उनको क्वेश्चन यहाँ पर बता रहा हूँ। हंड्रेड परसेंट रियल प्रश्न है, एक भी प्रश्न जो है बाहर नहीं है। वैसे बच्चों से अनुरोध कर रहा हूँ जो इसके पहले एग्जाम दिए थे लेकिन किसी कारणवश अगर उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था तो वो बच्चे को मालूम होगा कि उर्दू दिए थे तो उनको मालूम होगा कि कैसा क्वेश्चन था, समझ रहे हैं। यहाँ पर सैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, तो यहाँ पर सैंतीस नंबर आपका जो प्रश्न है ये वाला है, और इसके उत्तर की बात करेंगे तो इसका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, समझ गए। तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन बी, यहाँ देख लीजिए उत्तर दिया हुआ, ये ऑफिशियल आपका क्वेश्चन है और ऑफिशियल आपका आंसर है, समझ गए। मैं अपने स्तर से कुछ नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे तो खुद यहाँ पर उर्दू नहीं आ रहा है समझ में कि ये लिखा क्या है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे हम चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपका जो अड़तीस नंबर प्रश्न है, और यहाँ देख लीजिए अड़तीस नंबर प्रश्न आपका ये है, समझ गए। ये अड़तीस नंबर प्रश्न अब क्या कह रहा है मुझे तो नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर जो होगा ऑप्शन आपका ये सी हो जाएगा, समझ गए। इसका आंसर क्या होगा, ये सी वाला होगा। अब बोलेंगे आंसर कहाँ से लगा रहा हूँ, तो यहाँ देखिए आंसर दिया हुआ है, ये करेक्ट आंसर है आपका, बोर्ड ने जारी किया था उसका है, सी ऑप्शन होगा। आप लोग क्वेश्चन पढ़िए। उनचालीस नंबर की हम बात करें तो उनचालीस नंबर आपका जो क्वेश्चन है ये वाला है, देख सकते हैं। और इसका उत्तर की बात करें तो ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर है। आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि जो मैं बता रहा हूँ वो पूरा पूरा सही है, क्योंकि यहाँ पर अगला आपको जिनको भी उर्दू आता है पढ़ने ना, मे भी ऐसा तो नहीं है कि जो आंसर बता रहा हूँ वो गलत है। मुझे जहाँ तक मालूम है कि आंसर जो है एक भी गलत नहीं है आपकी, ये आंसर जो है ऑफिशियल आंसर है और क्वेश्चन भी आपका ऑफिशियल है, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर पूछा हुआ है, समझ गए।
यह जो क्वेश्चन है DElEd Entrance Exam 2022 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, किसी और के पास ये क्वेश्चन नहीं होगा, क्योंकि मैंने इसके पहले प्रीवियस ईयर बहुत सारे बच्चों का आंसर की चेक किया था, बहुत सारे बच्चों को डाउनलोड करके दिया था, जिसकी वजह से मेरे पास सारे क्वेश्चन हैं। तो सारे क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे, सेट वाइज करके आपको बताए जाएंगे, जैसे जैसे वो ए, आपके लैपटॉप में मुझे मिल रहे हैं वैसे वैसे आपको बताए जाएंगे, क्योंकि अप्रॉक्स छः महीने पहले की ये क्वेश्चन है तो काफ़ी ढूंढना भी पड़ रहा है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, पढ़ भी लिया होगा आप लोगों ने। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका जो 40 है इसको देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 40 आपका ये बोल रहा है और इसका आंसर जो होगा ऑप्शन आपका सी होगा। समझ गए, इसका आंसर सी होगा। उर्दू इधर से पढ़ा जाता है ना, ये देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क्स लगा हुआ है, देख रहे हैं, उर्दू इधर से पढ़ा जाता है, हिंदी हम लोग इधर से पढ़ते हैं। उर्दू जो होता है दाएं से बाएं की तरफ पढ़ा जाता है, हिंदी हम लोग जो है बाएं से दाएं की तरफ पढ़ते हैं। ये बात तो आप सभी लोगों को मालूम होगा। यहाँ पर 41 क्वेश्चन, 41 नंबर क्वेश्चन को देखिए, तो क्वेश्चन आपका ये वाला है, देख लीजिए। और उत्तर की बात करेंगे तो ऑप्शन इसका बी सही है। समझ गए, ऑप्शन बी यहाँ पर देख सकते हैं करेक्ट आंसर आपका है। समझ गए, ये राइज और व्यू ऑब्जेक्शन के लिए दिया था बिहार बोर्ड ने कि जिनका भी लगता है कि क्वेश्चन का आंसर गलत दिया हुआ है तो यहाँ पर आप राइज एंड ऑब्जेक्शन लगा सकते थे, आपको नंबर मिलता या कट जाता। समझ गए, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर 42 नंबर देख लीजिए, आपका जो प्रश्न ये वाला है, उत्तर की बात करेंगे तो ऑप्शन ए है। समझ गए, ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर है। समझ गए। अगला यहाँ पर आपका 43 नंबर प्रश्न है, तो 43 नंबर आपका क्वेश्चन जो है ये वाला देख सकते हैं। और अगर इसके उत्तर की बात करें तो ऑप्शन आपका ए सही है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। मुझे नहीं समझ में आ रहा, इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं, क्योंकि मैं उर्दू बचपन से ही नहीं आता, मुझे एक वर्ड भी समझ में नहीं आ रहा है क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। लेकिन फिर भी मैं आपको ऑफिशियल क्वेश्चन, ऑफिशियल आंसर जो है पूरा दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, ताकि आपको समझ में दिक्कत नहीं हो, ताकि आपको पता चले कि किस तरह के प्रश्न जो है पूछे गए थे प्रीवियस ईयर। अगला यहाँ पर आपका फोर्टी फोर, चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, जो कि देख सकते हैं ये लंबा सा क्वेश्चन, और यहाँ पर आपका इसका आंसर है ऑप्शन आपका बी। समझ गए, इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 45 नंबर प्रश्न देखिए, तो यहाँ पर 45 नंबर प्रश्न आपको यहाँ पर दिखा, और इसके उत्तर की हम लोग बात करें तो उत्तर आपका ए हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन आपका ए सही है। समझ में आ गया। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 46 है, यहाँ 46 नंबर देखिए, तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ नजर आ रहा होगा। इसके उत्तर की बात कर ले तो उत्तर आपका ऑप्शन बी सही जो है इसका सही उत्तर है, यहाँ पर देख सकते हैं। समझ गए, पढ़ते रहिएगा आप सभी लोग, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या क्वेश्चन ये सही है कि गलत है। जहाँ तक मैं आपको बता दूं कि मेरे अनुसार से, मेरे अनुसार से क्या, मेरे द्वारा यह दिया हुआ प्रश्न 100% सत्य है, इसमें 1% भी इधर उधर कोई प्रश्न नहीं है। जो प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था वही प्रश्न है, कोई इसे नकार नहीं सकता। 100% मैं चैलेंज देता हूं, कोई है तो मुझे नकार कर दिखा दे। ओके, यहाँ पर देखिए 47 प्रश्न नंबर, ये 47 यहाँ पर देख सकते हैं, ये प्रश्न आपका ये है, और यहाँ पर ऑप्शन आपका 3 सही हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन आपका ए सही होगा, यहाँ पर देख सकते हैं। समझ गए, आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पर 48 नंबर क्वेश्चन देखिए, 48 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिख रहा होगा, ये आपका क्वेश्चन रहा। और अगर आंसर की बात कर ले तो ऑप्शन आपका इसका भी सही है। अगला यहाँ पर आपका 49 49 नंबर क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपका रहा। अगर इसके ऑप्शन की बात कर ले तो ऑप्शन इसका डी सही है, समझ गए, इसका बी ऑप्शन, इसका डी ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं। ये आंसर ये बोर्ड के द्वारा जारी किया हुआ है। आप सभी लोगों को मैं समय भी दे रहा हूँ ताकि आपको क्वेश्चन पढ़ने में दिक्कत नहीं हो, आप रोक रोक कर भी जो है क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए 50 नंबर प्रश्न और यहाँ पर 51 नंबर प्रश्न, ये दोनों प्रश्न को देखिए, ये प्रश्न इसका, इसका उत्तर ऑप्शन बी इसका सही है। ये आपका जो है प्रश्न 51 नंबर और इसका ऑप्शन सी 8 सही है, समझ गए। ये कुछ ग्रामर का क्वेश्चन है जहाँ तक मेरा अनुमान लग रहा है, समझ गए। तो ये इसका आंसर बी है और इसका आंसर सी है, ऑप्शन सी, समझ में आ गया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए 52 नंबर, तो 52 नंबर यहाँ प्रश्न जो है आपका देख सकते हैं, यहाँ पर 53 नंबर भी देख लीजिएगा। ये 52 नंबर आपका प्रश्न ये रहा और इसका उत्तर जो होगा ऑप्शन ए होगा सही। और ये 53 नंबर आपका प्रश्न यहाँ रहा, इसका सही उत्तर आपका बी होगा, समझ गए। इसका ऑप्शन ए यहाँ देख सकते हैं और इसका ऑप्शन बी यहाँ देख सकते हैं। तो ये जो है आपका 53 नंबर प्रश्न था। तो आप सभी लोग पढ़ते रहिएगा, समझते रहिएगा, आप सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए 54 नंबर प्रश्न और यहाँ पर 55 नंबर प्रश्न। ये आपका जो 54 नंबर प्रश्न है ये रहा और इसके उत्तर की हम लोग बात करें तो ये आपका ऑप्शन बी 1836, ये कोई जो है क्वेश्चन ईस्वी से पूछा गया है। 55 नंबर क्वेश्चन ये रहा आपका और इसका आपका ऑप्शन जो सही है वो ऑप्शन सी सही है, समझ गए। इसका ऑप्शन बी और इसका ऑप्शन सी यहाँ पर देख सकते हैं, उत्तर में दिया हुआ है, बोर्ड के द्वारा जारी किया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, दो तीन और प्रश्न है। तो यहाँ 56 नंबर प्रश्न देखिए, ये आपका प्रश्न रहा और इसका उत्तर ऑप्शन बी रहा, यहाँ पर देख सकते हैं इसका ऑप्शन बी यहाँ पर, समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 57 नंबर, यहाँ पर ये प्रश्न आपका रहा, इसका उत्तर ऑप्शन सी है, समझ गए। तो देख रहे हैं अगला यहाँ प्रश्न आपका 58 नंबर, ये देख सकते हैं ये 58 नंबर प्रश्न और यहाँ उत्तर जो होगा ऑप्शन सी होगा। तो ये प्रश्न आपको समझ में आ रहा होगा, मुझे तो नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन देख लीजिएगा आप सभी लोग अपने स्तर से। लेकिन इतना गारंटेड है कि यह 100% रियल प्रश्न है क्योंकि मैंने खुद डाउनलोड करके कहीं से रखा था। ओके, अगले प्रश्न को देखते हैं, दो प्रश्न लास्ट है, ये 60, उसके बाद जो है आपका 61, एक और प्रश्न बचेगा, ये देख लीजिए 59 नंबर यहाँ प्रश्न और यहाँ पर 60 नंबर प्रश्न। तो यहाँ पर दोनों प्रश्न को देख लीजिए, इसका उत्तर ऑप्शन सी है सही। ये प्रश्न देख लीजिए, इसका सही उत्तर जो है ऑप्शन आपका ए है, समझ गए। तो ये प्रश्न इसका सी, इसका क्या है उत्तर सी देख सकते हैं, इसका ए उत्तर है, इसका सही उत्तर ये देख सकते हैं, समझ गए। आगे की हम बात कर ले तो एक और लास्ट प्रश्न आपका देख लीजिए, 61 नंबर ये प्रश्न आपका और इसका उत्तर ऑप्शन ए है। तो इसका प्रश्न का उत्तर ए और यहाँ पर देख सकते हैं। तो अभी हमने जो है उर्दू से रिलेटेड जो है आपके जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे वो मैंने आपको बताया। आप सभी लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा कैसा रहा क्वेश्चन आपका, किस तरह का प्रश्न था, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन आप सभी लोगों के लिए करना पड़ रहा है क्योंकि मैं पहली बार इस तरह का क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो चैनल को लाइक कीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक बच्चों के पास शेयर कीजिएगा। जो भी उर्दू वाले बच्चे हैं वो अधिक से अधिक अपने लोगों के पास शेयर कीजिएगा ताकि उनको समझ में आए, ताकि पता चल सके किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।